हेलो my dear friends, स्वागत है आपके अपने चैनल Earningtips में। डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं और बताने जा रहा हूं social media से joining layna ka saye tarika। Instagram पे post करो और वो post ऑटोमेटिकली एफबी ट्विटर पे कैसे शेयर होगा, यानी कि आपको एक जगह post करना है और वही post जो है आपका ऑटोमेटिकली दूसरी हैंडल पे कैसे जाएगा, यानी कि सोशल मीडिया हैंडल पे कैसे चला जाएगा। अब यहाँ पे एक और बात बता दूं, एक post को दो मिनट्स के अंदर 10,000 people तक कैसे पहुंचाइए। आइए डियर फ्रेंड्स, उसी के बारे में हम विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे, आपको सिखाना चाहूंगा। साथ ही साथ मैं आपको कहना चाहूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए, हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे पहले डियर फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा, सबसे पहले मैं अपना व्हाट्सएप ओपन करूंगा। यहाँ से भी आपको एक ट्रिक दिखाना चाहूंगा, जैसे कि मैंने, आप चाहो तो सीधा गैलरी से भी सिलेक्ट कर सकते हो इस इमेज को, वो तो आपको इतना एक तो आता ही होगा। जैसे कि मान लीजिए मैंने जो स्टेटस अपलोड किया हुआ है उसमें से मुझे एक स्टेटस क्या है शेयर करना है। अब यहाँ पे देख लीजिएगा, जो कि यहाँ पे मैंने जस्ट अभी शेयर किया हुआ है। अब यहाँ पे शेयर टू फेसबुक का ऑप्शन आ रहा है, आप चाहो तो यहाँ से भी फेसबुक पे शेयर कर सकते हो, लेकिन हमें क्या करना है, इंस्टाग्राम पे शेयर करना और वहां से फेसबुक पे जाना चाहिए और वहीं से ट्विटर पे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं स्टोरीज भी रख सकता हूँ और उसे फीड भी कर सकता हूँ। यहाँ पे देख लीजिएगा डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने रख रहा हूँ। यहाँ पे आप देख लीजिएगा, इसे चाहो तो आप क्रॉप कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, और चाहो तो यहाँ पे किसी को मेंशन भी कर सकते हो या अपनी आईडी को मेंशन कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है, आप करना चाहते हो या नहीं। उसके बाद में सेंड टू करोगे, उसके बाद में your stories, या आप चाहो तो यहाँ से आप किसी और पर्सन को भी शेयर करना चाहो तो कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है डियर फ्रेंड्स। अब यहाँ पे उसके बाद में आपको डन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ डियर फ्रेंड्स कि सबसे पहले ये post जो है अपलोड हो चुका है और उसके बाद में आपको यहाँ पे क्या करना है, शेयर टू फेसबुक स्टोरीज। अगर आप शेयर टू फेसबुक स्टोरीज करना चाहते हो, आपकी इच्छा है, कीजिएगा, अदरवाइज आपको शेयर एज ए post पे क्लिक करना है और आपके सामने डियर फ्रेंड्स इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे आपको दिखाना चाहूं, यह देख लीजिए डियर फ्रेंड्स। उसके बाद में जब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा तो आपको क्या करना है, शेयर एज ए post पे क्लिक करना है। शेयर एज ए post पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। आपको आप चाहो तो यहाँ पे इसे क्रॉप भी कर सकते हो, यहाँ से आपकी इच्छा है, अगर क्रॉप करना चाहते हो कर सकते हो, नहीं करना चाहते हो आपकी मर्जी है।
उसके बाद में डियर फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब आगे आपको क्या करना है, forces India with Mohammad Asif Mir, जैसे यहाँ पे मैंने ये पेज बनाया हुआ है। उसके बाद में आपको इस आइकन पे क्लिक करना होगा और इसे ओपन करना होगा। जैसे कि मेरा टाई अप है डियर फ्रेंड्स, मैंने जैसे क्लिक किया तो ये ओपन हो चुका। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो भी अपना मतलब लोकेशन ऐड करना है वो ऐड कर सकते हो और ट्विटर पे शेयर करना है यहाँ पे आपको क्लिक करना है और ट्विटर पे भी शेयर कर सकते हो। साथ ही साथ मैं ये बताना चाहूँ कि डायरेक्टली आपका वहाँ पे ट्विटर ओपन नहीं होगा या फेसबुक पेज ओपन नहीं होगा, आपको उसके लिए टाई अप करना होगा। टाई अप कैसे करना है, यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपकी फेसबुक ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी, लेकिन वहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डालना होगा तो आपका जो है इंस्टाग्राम टाई अप हो जाएगा फेसबुक के साथ। उसके बाद में आगे डियर फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ। सबसे पहली बात यहाँ पे एक, यहाँ देखिए डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है, जो आपने post अपलोड किया उसे यहाँ देख लीजिएगा कि post अपलोड हो चुका है। अब ये देख लीजिएगा जब post यहाँ पे अपलोड हुआ है तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा डियर फ्रेंड्स, फेसबुक को ओपन करूंगा। जैसे ही मैंने फेसबुक को ओपन किया, अब यहाँ पे मैं, मुझे ये post कहाँ पे दिखेगा, जैसे कि मैंने इसे जब टाई अप किया है पेज के साथ में, यहाँ पे अपना पेज ओपन कर लूंगा जो बनाया हुआ है। यहाँ पे आप देख पाएंगे डियर फ्रेंड्स, नीचे की ओर मैं बढ़ूंगा, थोड़ा नेटवर्क की समस्या है, आप देख लीजिएगा कि ये post यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पे मजे की बात आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे आपको क्या करना है, जहां से आपका post 10,000 लोग जरूर देखेंगे डियर फ्रेंड्स, उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, post को ओपन करना है। यहाँ पे एक मिनट डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ी आप खुद से देख पा रहे हैं कि थोड़ी इस बार नेटवर्क की स्पीड बहुत ही कम है, बहुत ही स्लो चल रहा है। जैसे ये post ओपन हो जाएगी मैं आपको डियर फ्रेंड्स दिखा दूंगा। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको यह भी दिखाना चाहूंगा कि जो मैंने यहाँ पे सिस्टम बना के रखा है, मेरा व्हाट्सएप नंबर, जीमेल वगैरह और सब कुछ, यहाँ पे क्या रेटिंग क्या मिल रही है ए टू जेड आपको, और कितने पीपल यहाँ तक पहुंच चुके हैं और कितने लोगों ने देखा, वो सब कुछ डिटेल आपके फेसबुक पेज पे आपको दिख जाएगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं डियर फ्रेंड्स कि इस post को मैंने यहाँ पे जो ये post अपलोड किया था इंस्टाग्राम के माध्यम से, वो यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। शेयर टू ग्रुप में मैंने इसे क्या करना है, ग्रुप में शेयर करना है। और ग्रुप यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि डियर फ्रेंड्स मैंने कितने ग्रुप ज्वाइन करके रखे हुए हैं। जस्ट एग्जांपल के लिए मान लीजिए डियर फ्रेंड्स मैं यहाँ पे किसी और ग्रुप में इसे यहाँ पे देख लीजिए, जैसे फ्रेंड्स फॉर एवर। लेकिन यहाँ पे एक मजे की और बात बताऊं, जिस भी ग्रुप में आप ज्वाइन हो वहां पे जो अननोन पर्सन है, जो आपके फ्रेंड नहीं है एफबी पे, उनको भी आप टैग कर सकते हो डियर फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख लीजिएगा, जैसे कि मैं इन्हें टैग कर रहा हूँ, ये मेरे कोई फ्रेंड नहीं है, मैं इन्हें टैग करते जा रहा हूँ डियर फ्रेंड्स।
आप देख लीजिएगा, आप चाहो तो जितने लोगों को यहाँ पे टैग कर सकते हो वो आपकी इच्छा है, आप कितना टाइम देना चाहते हो वो आपकी मर्जी है। उसके बाद में देखिए डियर फ्रेंड, जैसे कि यहाँ पे जब आपने इनको क्लिक कर दिया उसके बाद में यहाँ से आपको थोड़ा बैक आना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं Mohammad Asif Mir with Ishtiyaq Ahmad and 23 others, यानी कि 23 लोग और, यानी कि कुल मिला के 24 लोग, 24 लोगों को, लोगों को मैंने टैग किया एक ग्रुप के अंदर। और इस टैग का मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा, जो ये 24 लोग हैं इनकी टाइमलाइन में भी ये post अपलोड हो जाएगा और इनके जो फ्रेंड है वो भी देखेंगे डियर फ्रेंड्स। उसके बाद में आप चाहो तो यहाँ पे अपनी लोकेशन रख सकते हो, फीलिंग, एक्टिविटी, वो आपकी इच्छा है क्या रखना चाहते हो। उसके बाद में post पे क्लिक करना है और डियर फ्रेंड्स ये post वहाँ पे भी अपलोड हो गया। इसी तरह से आप जितने ग्रुपों में चाहो उतने ग्रुपों में इसे शेयर कर सकते हो। अब मैं आपको एक और ट्रिक दिखाना चाहूँगा डियर फ्रेंड्स। ये तो हो गया कि फेसबुक से ही आपको यहाँ से इतने लोगों तक आपका post इतने लोगों तक पहुंचेगा और वहां से आपको कॉल्स वगैरह भी आएंगी, 100% आएंगी जैसे कि मुझे आती रहती हैं। अब यहाँ पे एक और ट्रिक दिखाऊंगा। यहाँ पे शेयर के ऑप्शन पे जब मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मोर ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। मोर ऑप्शन दिख रहे हैं यानी कि आपके पास व्हाट्सएप भी है, चैट्स भी है, जो भी आप चाहो, जहाँ पे टेलीग्राम भी है, चैट्स यहाँ पे देखिए जो मैसेंजर है वहाँ पे भी चैट कर सकते हो और डायरेक्ट मैसेज आप ट्विटर पे भी कर सकते हो, कहाँ आप करना चाहते हो। जैसे कि मैं अभी व्हाट्सएप पे इसे शेयर करूंगा। व्हाट्सएप में भी डियर फ्रेंड्स आपके पास में ग्रुप होंगे और काफ़ी सारे लोग वहां से, जैसे कि मैंने इसे सबसे पहले अपने स्टेटस पे लगा दिया। उसके बाद में यहाँ पे आप देख लीजिएगा HIGHRICH online Shoppy जो मैंने ग्रुप बना के रखा है उनमें उनमें भी शेयर किया और दूसरे भी अननोन ग्रुप मैंने शेयर किए हैं, वहां पे भी मेरा post ये चला जाएगा डियर फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देख लीजिएगा, यहाँ पे क्लिक कर दिया और इस वजह से क्या होगा कि व्हाट्सएप वाले लोग भी आपके उस पे जो भी आपने पेज पे post अपलोड किया उसे भी देखेंगे, ट्विटर पे भी देखेंगे, इंस्टाग्राम पे भी देखेंगे और फेसबुक पे भी देखेंगे। आप चाहो तो डियर फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, जैसे कि ट्विटर, मैंने ट्विटर को ओपन किया और क्या ये post हकीकत में वहाँ पे अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है वो भी दिखाना चाहूँगा। विद एविडेंस डियर फ्रेंड्स आपको दिखाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे आप देख लीजिएगा कि इंस्टाग्राम पे जो post मैंने अपलोड किया है, जस्ट अभी post अपलोड किया है, इस पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और जो भी पर्सन क्लिक करेगा डायरेक्ट उसका क्या इंस्टाग्राम ओपन होगा। और इंस्टाग्राम जब ओपन होगा डियर फ्रेंड्स वहां पे आपको कौन सा post दिखेगा यहाँ पे आप देख लीजिएगा। यहाँ पे जो भी न्यू पर्सन आएगा साथ में आपके ये क्या है डियर फ्रेंड्स की फॉलोअर भी ज्यादा बढ़ेंगे। क्यों? उनको साइन इन करना पड़ेगा तभी वो आपका post देख पाएंगे, क्योंकि जो भी पर्सन ट्विटर से आएगा उसके लिए। तो यहाँ से आपको काफी ज्यादा बेनिफिट्स, यानी कि आपके फॉलोअर बढ़े तो वो भी शेयर करेंगे, आपके साथ ज्वाइन हुए तो वो भी शेयर करेंगे, आपकी टीम ग्रो क्यों नहीं होगी डियर फ्रेंड्स। आप देख लीजिए कि कितना आसान तरीका है। और क्या है डियर फ्रेंड्स, दो मिनट से ज्यादा का समय आपका नहीं लिया हमने, यहाँ पे आपको दो मिनट में ही आपको इतना कुछ सिखा दिया जहां से आप अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हो और अच्छी खासी टीम भी बना सकते हो।
I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और डियर फ्रेंड्स, खास बात अगर कहना चाहूँ, अभी तक अगर आप HIGHRICH online Shoppy में ज्वाइन नहीं हुए तो तुरंत से ज्वाइन हो जाइएगा। जिसने भी आपको ये वीडियो दी है या जिसने भी आपको HIGHRICH के बारे में बताया तो ज़्यादा देर ना करते हुए आप joining कर लीजिए, क्योंकि वैसा आप HIGHRICH का जैसा प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलने वाला। डियर फ्रेंड्स, thank you. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।